छोटी सी जो गलती होती है, जब उस गलती का हमें एहसास होता है तो उस समय तक वह गलती हमारी एक बहुत बड़ा रूप ले लेती है। आज की जो घटना हम आप लोगों के सामने लेकर आए हैं, उसमें एक चौदह साल की नाबालिग लड़की जो उसके माँ बाप ने एक किराने की एक दुकान पर उसको भेजा होता है, लेकिन वह बेटी वहीं से गायब हो जाती है। ये जो घटनाएं होती हैं सत्यता पर आधारित होती हैं आप लोगों के लिए, इसीलिए हम इनको लेकर आते हैं ताकि आप लोग जागरूक हो सकें, समझ सकें कि क्या कब हमारे साथ हो जाए तो आप लोग शायद हमारी किसी एक घटना से सतर्क हो सकें। नमस्कार, मैं आपकी प्यारी वैष्णवी। हमें सपोर्ट कीजिए, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और ये जो घटनाएं हम लेकर आते हैं ये क्राइम से जुड़ी घटनाएं होती हैं, तो हमारे साथ बने रहिए लास्ट तक वीडियो में। दरअसल घटना है बिहार के नालंदा ज़िले की। बिहार के नालंदा ज़िले में एक परिवार है। परिवार में कुल तीन सदस्य हैं। एक पति पत्नी है और उनकी एक बेटी होती है जिसकी उम्र तेरह साल होती है। तेरह से चौदह साल के बीच में इस बेटी की उम्र होती है और परिवार में ठीक ठाक गुजारा चल रहा है, किसी बात की कोई कमी नहीं है। लेकिन बिहार के नालंदा ज़िले में कुछ चार मन चले एक जगह, जो खाली जगह होती है, सुनसान इलाका होता है, वहाँ पर बैठकर शराब का सेवन करते हैं। और सेवन करते करते सभी आपस में बोलते हैं कि दारू तो बहुत पी ली, लेकिन अब हमें मज़ा नहीं आ रहा है। तो उनमें से दो लोग उठकर गाड़ी में सवार होकर गांव की तरफ बढ़ने लगते हैं, जो एक गांव होता है जिसमें ये तेरह से चौदह साल की उम्र की बेटी रहती है। ये लड़की, इसकी माँ कुछ काम के लिए इसको एक दुकान पर सामान लेने के लिए भेजती है। उधर ये दो मन चले गाड़ी लेकर उस दुकान के पास आते हैं। ये लड़की को सामान खरीदती है और अब इस लड़की को टोका जाता है और एक रास्ता, एक जगह पूछी जाती है, एक एड्रेस, अगर वैसे तरीके में बताऊं तो एक एड्रेस पूछा जाता है। और ये लड़की जो भोरे मन की थी, गांव में थी, एक काफ़ी शांत स्वभाव की थी, जिसे शायद इस दुनिया की चालाकी या तौर तरीके नहीं पता था। ये इस लड़की से रास्ता पूछते हैं, जगह पूछते हैं, तो ये लड़की कहती है यहाँ से इधर चले जाओ, इधर से उधर चले जाओ। तो ये लोग कहते हैं कि हमारी समझ में नहीं आ रहा है, क्या तुम हमारी गाड़ी में बैठकर हमें रास्ता बता सकती हो? तो गांव में आपने अभी भी देखा होगा, जो गांव के इलाके होते हैं वहाँ पर गाड़ी होती है, उसे चमचमाती गाड़ी देखकर बच्चे खुश हो जाते हैं। तो ये लड़की का भी कुछ इसी तरह रिएक्शन था। तो इस गाड़ी में बैठने के शौक़ में उन लोगों के साथ बैठ जाती है और कहती है, उनको रास्ता बताने लगती है। लेकिन ये लोग इसके रास्ते की तरफ ध्यान नहीं देते हैं और इस लड़की को वहाँ पर ले जाते हैं जो तेरह से चौदह साल के बीच में ये लड़की होती है, जहाँ पर ये लोग शराब का सेवन करते हैं। अब इधर इस लड़की की जो माँ होती है वह अपनी बेटी का इंतज़ार करती है कि सुबह इतना टाइम हो गया, चार से पाँच घंटे हो गए, बेटी नहीं आई। एक घंटे में ही वो ध्यान देने लगती है कि बेटी नहीं आई। अब वो किराने की दुकान तक जाती है और घर लौट आती है। इसी रास्ते से बेटी कहाँ गई, कहाँ पर गायब हो गई, वह वहाँ तक जाती है और फिर वापस अपने घर आ जाती है। यही सब चीज़ों में माँ लगी हुई थी, तभी इसका पति घर आ जाता है और पति से कहती है कि कहीं से भी मेरी बेटी ला दो, कम से कम दो घंटे हो गए हैं, बेटी घर नहीं आई है और मुझे काफ़ी चिंता होने लगी है। ये सब चीज़ें पिता सुनता है। पिसा, पिता आसपास के लोगों से पूछताछ करता है तो सभी कहते हैं कि हमारे पास आपकी बेटी नहीं आई है। सभी मना कर देते हैं, लेकिन गांव का इलाका है, सब एकजुट होकर रहते हैं, सभी उसके साथ उस बेटी को ढूंढवाते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन बेटी कहीं पर भी नहीं मिलती। और अब ये दंपत्ति police थाने जा पहुंचती है। police थाने कंप्लेंट दर्ज कराई जाती है, वहाँ पर कंप्लेंट दर्ज कर ली जाती है, police कार्रवाई में लग जाती है, लेकिन police के हाथ कुछ भी नहीं लगता है और police जहाँ से शुरू थी वहीं पर ख़त्म थी। धीरे धीरे रोज़ बेटी को ढूंढा जाता था, करीबन चार दिन निकल जाते हैं, लेकिन वह तेरह से चौदह साल की बच्ची किसी को भी नहीं पता चलता कि कहाँ पर है। लेकिन अब जब चौथा दिन होता है तो वह बेटी आती है जिसके तन पर कुछ कपड़े हैं, कुछ कपड़े नहीं हैं, और वह अपने घर की तरफ बढ़ रही है। घर की तरफ बढ़ रही है। उस समय का जो मंजर था, पीछे पीछे उसके लोग चल रहे हैं, सभी लोग उसके पीछे पीछे चल रहे हैं और एक भीड़ इकट्ठा हो जाती है जो गांव के लोग होते हैं। घर पहुंचती है बेटी, माँ देखकर बेटी को होश उड़ जाते हैं कि इसके साथ ये सब कुछ क्या हो गया, और वह उसको गले से लगाती है और कुछ कपड़ा अपनी बेटी के ऊपर ढकती है। उसको बिठाया जाता है, उसको पानी पिलाया जाता है। चार दिन से वह लड़की भूखी प्यासी अर्धनग्न अवस्था में अपने घर की तरफ बढ़ती है तो माँ बाप के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है साहब। उस बेटी को बिठाया जाता है, कुछ खिलाया पिलाया जाता है और अब उससे पूछताछ की जाती है कि बेटा तुम्हारे साथ हुआ क्या। अब उसे police के भी पास ले जाया जाता है। जब police के सामने बेटी खुलासा करती है, कहती है कि माँ दो लोग गाड़ी में आते हैं और मुझसे रास्ता पूछते हैं और मैं एक होता है ना कि घूमने के पर्पज़ से मैं उनकी गाड़ी में बैठ जाती हूँ कि जहाँ तक रास्ता बताऊँगी वहाँ तक ये लोग मुझे घुमाएंगे और फिर मैं इस गाड़ी से उतर जाऊँगी। ऐसी सोच उस लड़की थी, एक बचपना उसकी सोच में था, लेकिन वह सी दरिंदे इस चीज़ को नहीं समझते, वह केवल अपनी हवस को बुझाने की कोशिश करते हैं। यही सब चीज़ें होती हैं। कहती है कि माँ मुझे वह एक जंगल में ले जाते हैं और वहाँ चार दिन तक मुझे इसी हालत में रखा जाता है, ना ही मुझे कुछ खाने के लिए दिया जाता है, ना ही पीने के लिए जाता है, और मेरे साथ कुछ गलत काम उन लोगों ने किया है। एक लड़की जिसे ये तक नहीं पता था कि उसके साथ क्या हुआ है, वह कहती है कि माँ मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है, और इन बातों को बताते बताते वह लड़की बेहोशी की हालत में पहुंच जाती है।
police इन सब चीज़ों की छानबीन करती है, police छानबीन में जुड़ती है तो जो वो किराने की दुकान थी वहाँ पर एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ होता है। जब उस कैमरे की जांच पड़ताल की जाती है तो उन दो लोगों की शकल उस कैमरे में आ जाती है जो गाड़ी में बैठे हैं। हल्की सी एक की शक्ल आती है, दूसरे की नहीं आती क्योंकि गाड़ी में बैठे हुए थे, साइड से कैमरा था। तो अब police उन दोनों लोग, उस पहले व्यक्ति को अरेस्ट करती है, उसे ढूंढती है, फिर साथ में दूसरा भी अरेस्ट हो जाता है और वह दो अन्य दो और नए अरेस्ट करा देते हैं। उनके ऊपर कई धाराओं में मुकदमा चलाया जाता है, कई धाराएं लगाई जाती हैं, उनको जेल भेज दिया जाता है, police उन्हें अरेस्ट कर लेती है। लेकिन इस घटना में निकल कर क्या आया, एक बेटी जो तेरह से चौदह साल की उम्र में थी, उसके ऊपर क्या बीती होगी? क्या वह जीवन भर इस चीज़ को भूल पाएगी? क्या जीवन भर इस सदमे से वह उभर पाएगी? क्योंकि वह कहीं भी जाएगी, किसी भी मर्द को देखेगी या किसी व्यक्ति को देखेगी तो शायद पहली तस्वीर यही उसके सामने आएगी। कुछ ऐसे लोग, कुछ गिने चुने ऐसे लोग जिनकी शायद बुद्धि भ्रष्ट हो चुकी है, जिन्हें शायद समझ नहीं है, बस केवल हवस उनका एक रहन सहन का तरीका बन चुका है। ऐसे लोगों की वजह से जो अच्छे इंसान होते हैं, शायद उन पर भी हम जैसी महिलाएं या कुछ महिलाएं या कुछ लड़कियां भरोसा नहीं कर पाती और ये लोग भी बदनाम हो जाते हैं। ऐसे लोगों के बारे में आप क्या कहना चाहोगे? सबसे पहली बात, अगर आप अपने बच्चे को कहीं बाहर भेज रहे हैं तो सावधानी, या तो उसके साथ जाइए या उसे अकेला मत भेजिए, क्योंकि ये हम आपको वार्न कर रहे, कर रहे हैं, ये हम आपको बता रहे हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपका बच्चा नासमझ है, उसे दुनियादारी की सही गलत की कोई समझ नहीं है, तो आप उसे कैसे अकेला भेज सकते हो? उसके साथ जाना चाहिए। ये हमारा आने वाला फ्यूचर है, अगर इस पर हम ध्यान नहीं देंगे तो हमारे देश का क्या होगा? बेटी जो घर से बाहर सुरक्षित नहीं है, अब क्या इस समाज, इस संसार, क्या इस लोगों के बारे में आप क्या कहना चाहते हो? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखना। और ऐसे लोगों को क्या जवाब देना चाहते हो, ये मैं आप लोगों पर छोड़ती हूँ। क्या आप उनके बारे में कहना चाहते हो? कुछ ना कुछ तो आपको उनके बारे में कहना चाहिए ताकि उस बेटी को कुछ दिलासा मिल सके या उसके दिल में कुछ ठंडक पड़ सके। कैसे रहे होंगे वह लोग जिन्होंने एक बच्ची के साथ ऐसा कर दिया, जिन्हें शायद इस बात की समझ ही नहीं थी। तो क्या कहेंगे इस घटना के बारे में? आपकी जो भी राय है अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखना। हमारी वीडियो को चलते चलते शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, आपका शेयर हमारे लिए बहुत कीमती है। आपकी सपोर्ट से ही हम आगे बढ़ रहे हैं, तो आपके सपोर्ट की हमें काफ़ी ज़रूरत है। कल फिर हाजिर होंगे एक और ऐसी ही सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।